गूड़ मुर्णिक स्टूडेंस सभ कैसे हो वो पॉलफीवर फाइन सटूडेंस तो मादा हाप्ती अली एकजम फिनिस्ट होयगा छे आज के यहाम आनुवाल एकजम में चोडनो स्टाडी स्टार्टिंग कोड़ो, ओके, सबको तो हापियाल एक्जम फिनिस्ट हो गिया, तो आज से हम क्या सुरू करेंगे, एनुवाल के लिए पड़ाई सुरू करेंगे, ठीके, तो टोटेय वी रिज चाइन्स, सब टोटेयाट करेंगे, बूपन चाप्टर 8, ऊके, पेज नॉमबर 34, तोटेये वी रिजे चाप्टर नॉम बार एट, तो निमीस योंगवांस ऑफ अनिमल्स, ऊके, ऐफ चाप्टर आज के जिताए, आज के आमरे एनिमल्स तर बेबी आनि नाम अलग अलग है तो उसके बाड़े में आज हमको पता चलेगा देखो आनिमल्स गीफ बार्थ टू दियार यंग वांस साम आनिमल्स फास्ट ले एक्स दा एक्स लेटर हैज एंड बेबिस केम आउट तो कीछो आनिमल्स प्रोथों में डीम पाड़े तार पड़े शी डीम थेके बाच्चा बेरी आशे आर कीछो आनिमल्स की होई डीरेट बेबिस देर जान मोदाएं जैमोन दोडों कैट डोग एद्र की एडरा तो डीम पारे ना एडर डीरेक्ट ते अधर बेबि ँदेर के जान मोदाएं जैमोन बाड्स राकी कोरें बार्ड शनेक एडरा प्रोथों में डीम पारें देन शी डीम थेके बेवी बेरी आशे कुछ अनिमल्स सब अनिमल्स को बेबी होता है तो हर अनिमल्स को बेबी होता है मागर सब अनिमल्स डीरेक्ट बेबी नहीं होता है कुछ अनिमल्स को क्या होता है डिरेक्ट बेबी होता है और कुछ अनिमल्स को पहले अन्डे देता है फिर वो अन्डे से बेबी निकलती है जैसे काव डॉग यह सब क्या होती है डिरेक्ट बेबी होती है इसको और जैसे बार्ट स्नेक यह सब अनिमल्स का क्या होता है पहले अंडे देता है फिर वह अंडे फ़ाट कर फिर बेबीस निकालाती है ओके? सो देखलो फास देखो ये क्या है पता है? इटा दिस अस्ट्रीज दिस बार्ड नेम इस ऑस्ट्रीज ओके? एक अस्ट्रीज इस दा बिगस्ट ओफ अल दा एक्स जो तो एक्स आछे वर्ल्डे शौप ते के बोड़ो एक्स होचे ऐस्ट्रीजर ऐस्ट्रीजर एक्स शौप ते के बोड़ो तुम्हा देखे चो एक्स तो शौप आई देखे चो सबसे बड़ा काउन सा एग है, यह ऑस्टिश का जो अंडे देता है, वो अंडा है सबसे बड़ा, okay, तो एग ओब ऑस्टिश is the biggest of all the eggs. A baby cat is called a kitten, so cat का जो baby होता है, इसको बुलाती है kitten, the baby cat name is the baby of a cat is called kitten, so this is big cat and this is the baby cat, The baby cat's name is what? Kitten. What is the name of a baby cat? The baby cat is called kitten. Okay. Next, this is sheep. So, this is big sheep and this is baby sheep. What is the name of a baby sheep? A baby sheep is called a lamb. So, the name of a baby sheep is called lamb. What is the name of a baby sheep? Baby sheep is called a lamb. Okay. Next, this is dog. A dog's baby is called puppy. Dog is called baby. What is the name of a baby? Puppy. The baby dog is called puppy. Next, this is deer. And the deer, the baby of a deer is called fawn. What is the name of a deer? The baby deer is called fawn. Next, a baby bear is called a cow. So, bear is a wild animal. Okay. So, what is the name of a baby bear? The name of a baby bear is called cow. Okay. Next is a baby goat is called keet. The baby goat is called keet. And the baby duck is called duckling. The duck is called duckling. duck, so, that's what is the gender. What do you do for the dog bear? Well, the all this matter is. What is the name of a baby bear? यह होर्स का जो बेबी है बेबी होर्स उसको बुलाती है कोल्ट होर्स दिएक के की बहले तौल्ट अन्ली एई डाक अर डाक हैं हो तो जी शब बर्स टाइप है चे अनेमल्स को राज है बर्स के जैसे जो अनेमल्स है जैसे हेन और आदर बर्स लिजर्ड और स्नेक ये सब को क्या होता है अंडे से बेबी निकालती है ये शब अनेमल्स देर के पोथों में डीम परे एकस होई से एकसे के बेबी होर इदर कींतु डीडेक्ट बेबी होरे ना और एकाने दाखो तूमना ए बेबी-बी ज़ about और लाईन और बेबी-बिय के बेबला करल और समॉल नाउ Now turn to next page Many animals give birth to their babies The young ones have a different name So every animals give birth to their babies Or every baby animals have a different name This is your homework इस एकससाइस ए एंड इस राइट दर नेम अफ छूजर इस यह किसका पीकचर वहां है जिस लाइट राइट ही हलं वहां है तो जरुजाने की dark right here dark and I will give you in details course and answer and extra exercises from this chapter okay